जादू 18 साल पहले अर्थ पर आया था और रोहित मेहरा को सुपर पावर्स देकर अपने प्लेनेट वापस चला गया था। अब जादू 18 साल बाद अर्थ पर फिर से वापस आएगा, लेकिन इस बार जादू एक एलियन बनकर नहीं बल्कि एक ह्यूमन बनकर अर्थ पर आएगा। लेकिन ये कैसे हो सकता है, ये जानने के लिए आपको हमारी ये Krrish 4 Fan Theory की वीडियो को पूरा देखना होगा। क्रिश और प्रिया का बेटा जूनियर रोहित अब 8 साल का हो चुका है। जूनियर रोहित के पास भी अपने दादाजी और डैड की ही तरह सुपर पावर्स हैं। जूनियर रोहित अपने ग्रैंडफादर रोहित मेहरा की ही तरह ब्रिलियंट भी है और अपने पिता की तरह पावरफुल भी। एक दिन जूनियर रोहित अपने ग्रैंडफादर रोहित मेहरा की लैब में पड़े पुराने कंप्यूटर में कुछ देखता है कि स्पेस से कोई सिग्नल अर्थ की ओर आ रहा है। जूनियर रोहित ये पता लगा लेता है कि ये सिग्नल एलियंस के द्वारा उनके स्पेस क्राफ्ट से भेजा जा रहा है। उस सिग्नल में एक मैसेज होता है, I am back. Junior Rohit इस मैसेज का मतलब समझ नहीं पाता और उस मैसेज के रिप्लाई में पूछता है कि हु आर यू. तब फिर से स्पेस सिग्नल से मैसेज आता है कि I am Krrish. Junior Rohit अभी उस मैसेज को पढ़कर हैरान होता है। तभी टीवी पर न्यूज़ आती है कि अर्थ पर कुछ अजीब तरह की घटनाएं हो रही हैं और स्पेस से सन जैसे गायब ही हो गया है। पूरी धरती पर दिन में ही अंधेरा छा जाता है। वेदर फोरकास्ट का पता लगाने वाले मेट्रोलॉजिस्ट भी ये नहीं जान पा रहे होते कि ये सब अर्थ पर क्या हो रहा है। 8 साल का जूनियर रोहित अपने पिता क्रिश और मॉम प्रिया को बताता है कि अर्थ पर एलियंस आ रहे हैं और ये सब एलियंस ही कर रहे हैं। क्रिश कहता है कि लेकिन ये एलियंस हमारे दोस्त हैं या दुश्मन, हमको कैसे पता चलेगा। फिर जूनियर रोहित क्रिश को उस मैसेज के बारे में बताता है जिस मैसेज में लिखा था I am back and I am Krrish. अब क्रिश ये जानना चाहता है कि वो एलियन कौन है जो खुद को क्रिश बता रहा है। तभी टीवी पर क्रिश खुद को देखता है। क्रिश की ही तरह दिखने वाला वो एलियन कोई और नहीं बल्कि जादू है। जादू लोगों को बता रहा होता है कि आप लोग जो मुझे समझ रहे हैं मैं वो नहीं हूँ, मतलब मैं क्रिश नहीं हूँ, लेकिन आज से मैं ही आप लोगों का भगवान हूँ। जादू कहता है कि मैं आज से 18 साल पहले इस धरती पर आया था और मैंने अपनी सुपर नेचुरल पावर्स की मदद से ना सिर्फ रोहित मेहरा को ही ठीक कर दिया था बल्कि रोहित मेहरा के वंशज में मेरी वजह से ही सुपर पावर्स आ गई हैं। जादू लोगों से कहता है कि 18 साल पहले अर्थ के लोगों ने, मतलब आप लोगों ने मुझे अपना दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन समझा।
ऐसा इसलिए था क्योंकि मैं किसी दूसरी दुनिया से आया था और मैं देखने में तुम लोगों जैसा नहीं था, लेकिन मेरी दी गई शक्तियों की ही वजह से रोहित मेहरा का बेटा क्रिश तुम लोगों का रक्षक बन चुका है। असली रक्षक क्रिश नहीं, मैं हूँ। मुझे मेरी दुनिया के लोगों ने मेरे प्लेनेट से हमेशा के लिए इसलिए निकाल दिया था क्योंकि मैंने अपनी शक्तियाँ एक इंसान यानी रोहित मेहरा को दे दी थी। तब से मैं ब्रह्मांड में अलग-अलग जगहों पर भटक रहा हूँ, लेकिन इन 18 सालों में मैंने ब्रह्मांड के हर एक रहस्य को जान लिया है और ब्रह्मांड की सभी शक्तियों को भी पा लिया है। जादू कहता है कि मैंने इस ब्रह्मांड की सभी शक्तियाँ और ऊर्जा को कंट्रोल कर लिया है, इसलिए अब मैं ही इस यूनिवर्स को चलाने वाला भगवान हूँ। जादू कहता है कि मैं इस यूनिवर्स की उन सभी गैलेक्सीज के प्लैनेट्स पर जा चुका हूँ जहाँ पर जीवन संभव है, जहाँ पर एलियंस रहते हैं, और अर्थ की ही तरह मैंने उन एलियंस को भी और उनके प्लैनेट्स को कंट्रोल कर लिया है। जादू कहता है कि अब मेरा कोई एक रूप नहीं है, जिस प्लैनेट में भी मैं जाता हूँ वहाँ रहने वाले एलियंस की ही तरह रूप धारण कर लेता हूँ, ताकि वो लोग मुझे अपने भगवान जैसा ही समझे और मुझे पूजना शुरू करें। इसलिए ही जादू ने अर्थ पर आकर क्रिश का रूप धारण कर लिया है, क्योंकि अर्थ के लोग जिस गॉड की पूजा करते हैं उसका कोई रूप नहीं है। जादू कहता है कि मैंने तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, मैं तुम्हारा पालनहार हूँ, मैं तुम लोगों की रक्षा करने इस धरती पर आया हूँ। अब से मैं ही तुम्हारा गॉड हूँ और तुमको मेरी ही पूजा करनी है। जादू बताता है कि मैंने सूरज, आकाश, पताल और इस धरती पे पैदा होने वाली सभी ऊर्जा को अपने शरीर में ग्रहण कर लिया है, इसलिए अब इस अर्थ पर रहने वाले लोगों को सन की ज़रूरत नहीं है। सन से भी ज़्यादा एनर्जी अब मैं इस धरती को दूंगा। जादू टीवी पर क्रिश को भी कहता है कि तुम अब से इस अर्थ के सुपर हीरो नहीं हो, बल्कि एक आम इंसान हो। जादू क्रिश से कहता है कि तुमको मुझसे कोई खतरा नहीं है, अब से तुम्हारे पास भले ही सुपर पावर्स नहीं रहेंगी, लेकिन फिर भी अर्थ के लोग तुम्हारे रूप को ही इस धरती का गॉड मानेंगे और तुम्हारे रूप की ही पूजा करेंगे। जादू क्रिश की सारी शक्तियां वापस छीन लेता है। उस दिन के बाद जादू, जो कि क्रिश के रूप में अर्थ पर आ गया है, अर्थ को नेचुरल रिसोर्सेज से भी ज़्यादा ऊर्जा दे देता है। अब अर्थ पर सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि सभी एनर्जी से चलने वाले डिवाइसेस तेज़ी से और आसानी से काम करने लग जाते हैं। लोगों को अब एनर्जी फ्री में और अनलिमिटेड मिलने लग जाती है। अब अर्थ के बहुत से लोग जादू को ही अपना भगवान मानने लग जाते हैं। लोगों का मानना है कि जादू वो सब हमारे लिए कर रहा है जिसको पाने के लिए हम सदियों से जद्दोजहद कर रहे थे, लेकिन जादू की वजह से अब हमको ये सब फ्री में और बहुत आसानी से मिल रहा है। लेकिन कुछ साइंटिस्ट और लोग जादू से खुश नहीं हैं, क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि जादू नेचर से छेड़छाड़ कर रहा है और कुदरत की बनाई गई चीज़ों पर किसी एलियन का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, इसलिए हमको कैसे भी करके जादू को रोकना होगा। अब सभी देशों के साइंटिस्ट कृष्णा यानी क्रिश के पास आ जाते हैं। क्रिश अब जो सुपर हीरो नहीं बल्कि एक आम इंसान है, साइंटिस्ट से कहता है कि जादू को ये सब करने से सिर्फ एक ही इंसान रोक सकता है और वो है रोहित मेहरा। फिर जूनियर रोहित जो उस समय वहाँ मौजूद होता है, उन सभी साइंटिस्ट को बताता है कि मैंने एक टाइम ट्रैवल डिवाइस बनाया है और उस टाइम ट्रैवल डिवाइस की मदद से पास्ट और फ्यूचर के किसी भी समय में आया और जाया जा सकता है। जूनियर रोहित कहता है कि हमको उस टाइम ट्रैवल डिवाइस की मदद से पास्ट में जाना होगा और मेरे दादाजी रोहित मेहरा को जिंदा वापस प्रेजेंट में लाना होगा, क्योंकि सिर्फ रोहित मेहरा ही है जो जादू को ऐसा करने से रोक सकता है। जूनियर रोहित के ये बात सुनकर साइंटिस्ट कहते हैं कि लेकिन पास्ट में कौन जाएगा और अगर हम पास्ट में चले गए और वापस ही ना आ पाए तो क्या होगा। फिर क्रिश कहता है कि मैं पास्ट में जाऊंगा और अपने पिता रोहित मेहरा को वापस ज़रूर लेकर आऊँगा। तो दोस्तों, अब आगे की कहानी में क्या होगा? क्या क्रिश पास्ट में अपने पिता रोहित मेहरा को जिंदा वापस ले आएगा और क्या रोहित मेहरा पास्ट में से प्रेजेंट में वापस आकर जादू को ये सब को करने से रोक पाएगा? ये सब जानने के लिए आपको हमारी अगली Krrish 5 Fan Theory की वीडियो को देखना होगा, जो हम जल्दी ही लेकर हाजिर होंगे। तो हमारी ये वीडियो को देखने के लिए आपका थैंक्स।